Hello guys welcome back to the channel और आज के इस वीडियो में हम Identifiers reserved words और डेटा टाइप के कॉन्सेप्ट को देखेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले Identifiers क्या होता है? ये बेसिकली क्या होता है कि आपके जो Python में प्रोग्राम में आप कोई नेम देते हो ना, इसको हम आइडेंटिफायर बोलते हैं, जो कि बेसिकली आइडेंटिफिकेशन पर्पज़ के लिए यूज़ होता है ना? कि उसके नेम से हम किसी चीज़ को पहचान सकें, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल यहाँ पे नेम नाम से बनाया था मैंने। तो क्या है ये एक आइडेंटिफायर ही है हाँ? तो इसमें मैंने ये एक लिटरल ये स्ट्रिंग वैल्यू मैंने असाइन किया इसमें, ठीक है? तो it can be a class name function name module name और वेरिएबल नेम है ना? तो ये वेरिएबल का नेम है नेम ठीक है? वेरिएबल का नेम ही मैंने यहाँ पे नेम रखा है, ठीक है? तो हम इसके कुछ रूल्स होते हैं हमारे पास रूल्स होते हैं इसको Identifiers को डिफाइन करने के। अगर आप ये वेरिएबल ही दे रहे हो ना तो इसके कुछ रूल है जो आप यही ऐसे लिख सकते हो या कोई और फॉर्म में लिख सकते हो, है ना? उसके कुछ रूल्स हैं, हम वो देखते हैं। ये क्या होगा कि आप ना यहाँ वेरिएबल्स में सिर्फ आप अल्फ़ाबेट सिंबल का आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है? एक ये रूल है कि आप अल्फ़ाबेट सिंबल का आप यूज़ कर सकते हो, आप डिजिट्स का यूज़ कर सकते हो, जीरो से लेकर नाइन तक का यूज़ कर सकते हो और अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हो, ठीक है? तो ये इन तीन चीज़ों का आप यूज़ कर सकते हो और इन तीनों के अलावा कुछ और का यूज़ नहीं कर सकते यहाँ पे। अगर आप डॉलर सिंबल का यूज़ करने की कोशिश किया आपने या फिर किसी और सिंबल का यूज़ करने का कोशिश किया तो वो आपको एरर देगा, ठीक है? तो इसका हम एग्जाम्पल करके देखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है? तो क्या है ये identifier should not start with a digit. तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक आइडेंटिफायर बनाया कैश नाम से। तो अगर मैं इसको आ, किसी डिजिट से स्टार्ट करूँ, यहाँ पे मैंने पहले टेन लिख दिया तो ये वैलिड नहीं है, ये मेरे को एरर देगा, ठीक है? तो ये हमेशा एक आइडेंटिफायर की स्टार्टिंग आपने कभी डिजिट से नहीं करनी है, ठीक है? इसके बाद है कि आइडेंटिफायर जो होते हैं ना वो केस सेंसिटिव है। तो मतलब ये स्मॉल में नेम दिया मैंने और ये कैपिटल में मैंने नेम दिया, तो ये ज़रूरी नहीं है, ये दोनों इक्वल सेम नहीं है, ये दोनों डिफरेंट होंगे, ठीक है? तो ये केस सेंसिटिव है और इसमें ये है कि हम reserved words, जो Python में कुछ reserved words होते हैं जिनकी फंक्शनैलिटीज़ ऑलरेडी Python में उनको रिजर्व किया गया है, ठीक है, और इनको आप एज आइडेंटिफायर यूज़ नहीं कर सकते हो। तो हम देखेंगे कि reserved words कौन से हमारे पास Python में अवेलेबल है। इसके बाद यह है कि यही डॉलर सिंबल हम यूज़ नहीं कर सकते, हमारे पास बेसिकली ये इन तीनों का ही यूज़ करना है हमने, अल्फाबेट सिंबल और डिजिट्स जीरो टू नाइन और अंडरस्कोर सिंबल का यूज़ करना है, ठीक है। तो हमारे पास कुछ स्पेशल टाइप के भी Identifiers आते हैं जिसमें कि अगर सपोज आपको आपके आइडेंटिफायर के नेम से पहले अगर एक सिंगल अंडरस्कोर हुआ तो ये एक प्राइवेट Identifiers होती हैं, ठीक है। अगर डबल अंडरस्कोर हुआ, डबल अंडरस्कोर आइडेंटिफायर नेम के आगे डबल अंडरस्कोर प्रीफिक्स में आया तो इसका मतलब है कि वो एक स्ट्रांगली प्राइवेट आइडेंटिफायर है, ठीक है। और या फिर अगर आपके आइडेंटिफायर के नेम से पहले दो अंडरस्कोर और फिर ये नेम और इसके बाद दो अंडरस्कोर आया तो इसका मतलब ये है कि ये एक मैजिक मैजिक मेथड है, ठीक है। तो इसको यूज़ करना हम आगे देखेंगे। इसके बाद देखिए कि हमें पता है कि Python एक केस सेंसिटिव programming language है ना, Python एक केस सेंसिटिव programming language है। इसमें आप ये नहीं है कि मैंने डेफ लिखा, डेफ मेरे पास सपोज एक मेरे पास एक, एक कीवर्ड है, ठीक है, किसी फंक्शन को डिफाइन करने से पहले मेरे को डेफ यूज़ करना होता है, तो डेफ को आपने ये स्मॉल में ही लिखना है, इसको कैपिटल में मैंने लिखने की कोशिश की तो ये मेरे को एरर देगी, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है कि मैं सपोज मैंने कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, कैश इक्वल्स टू टेन, तो आप ये बताइए कि ये आइडेंटिफायर सही है कि गलत है। हमने देखा था कि क्या कर सकते हैं, आप अल्फ़ाबेट सिंबल का यूज़ कर सकते हो, है ना, तो ये सारे के सारे अल्फ़ाबेट हैं, है ना, तो बिल्कुल सही है ये। और हमने देखा था कि आप अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हो, बस सिंबल में अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसमें एग्जांपल में देखिए यहाँ पे ये डॉलर का साइन है ना, तो ये इनवैलिड है, है ना, ये इनवैलिड है, आप इस ये हमें एरर देगा, ये आइडेंटिफायर ये वैलिड नहीं है, इसका नेम वैलिड नहीं है। इसके बाद ये देखिए ये एग्जाम्पल सही है कि गलत है, ये एग्जाम्पल बिल्कुल सही है, हमें पता है कि Identifiers की स्टार्टिंग आप अल्फ़ाबेट से कर सकते हो लेकिन किसी डिजिट से नहीं कर सकते, है ना।
वही ये एग्जाम्पल देखिए, ये एग्जाम्पल सही है कि गलत है? ये एग्जाम्पल बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये सही है, ये गलत है, ये सही है, क्योंकि इसमें अंडर डॉलर का यूज़ कर रहे हैं और इसमें डिजिट से हम स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि डिजिट से आप स्टार्ट नहीं कर सकते हो। आप आइडेंटिफायर की स्टार्टिंग हमेशा अपने अल्फ़ाबेट सिंबल से करनी है, ठीक है, या फिर ये अंडरस्कोर आप यूज़ कर सकते हो स्टार्टिंग में भी, लेकिन आपने कोई डिजिट से स्टार्टिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो देखते हैं कि ये भी, ये इनमें देखते हैं वन टू थ्री टोटल, ये वैलिड है कि इनवैलिड है? ये बिल्कुल इनवैलिड है, है ना, ये बिल्कुल इनवैलिड है। और ये बताइए, ये टोटल वन टू थ्री ये वैलिड है कि इनवैलिड है? ये वैलिड है। ये इनवैलिड क्यों है? क्योंकि यहाँ पे हम डिजिट से स्टार्ट कर रहे हैं आइडेंटिफायर का नेम को। और ये बताइए, ये सही है कि गलत है? ये बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे क्या किया हमने, आइडेंटिफायर का स्टार्टिंग कहाँ से अल्फ़ाबेट से किया ना, उसके बाद हमने डिजिट डालें, कोई दिक्कत नहीं है। और ये सही है कि गलत है? ये गलत है, क्योंकि हमने यहाँ पे डॉलर का यूज़ किया है जो कि इनवैलिड है। ये सही है कि गलत है? ये बिल्कुल सही है, क्योंकि हमें पता है कि अंडरस्कोर और अल्फ़ाबेट सिंबल का आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये सही है कि गलत है? ये गलत है, क्योंकि डेफ जो है ना, ये एक रिजर्व वर्ड है पाइथन में, तो आप एक रिजर्व वर्ड का आप एज ए आइडेंटिफायर यूज़ नहीं कर सकते हो, तो ये गलत है। ये इफ़ इफ़ भी एक रिजर्व वर्ड है तो ये भी गलत है, इफ़ आप इसको भी एज ए आइडेंटिफायर आप यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो एक ये है कि हमारे पास जो है ना Identifiers का कोई लेंथ नहीं, लिमिट नहीं है, आप ये नेम कितना भी बड़ा लिख सकते हो, लेकिन इतना बड़ा नेम लिखने का हमें फ़ायदा क्या है? हमें हज़ार वर्ड, पचास वर्ड का ही आप आइडेंटिफायर लिखोगे तो उसका कोई फ़ायदा है? तो ये मतलब प्रेफरेबल है कि आप कोई ज़्यादा इतना लेंथी आप आइडेंटिफायर का नेम मत रखें, ठीक है। और ये क्या देखा हमने कि ये केस सेंसिटिव है, ठीक है। केस सेंसिटिव मतलब ये है कि ये, ये के कैश और ये कैश, तो ये तो वैल्यूज़ बिल्कुल बराबर है। ये क्या करेगा, इस कैश को जो पहले टेन था वैल्यू, ये दोबारा जो हमने कैश में इसमें ट्वेंटी असाइन किया तो ये इसको ओवर टेन को हटा दे के ये ट्वेंटी इसने रख लिया, ठीक है। लेकिन अब ये कैश देखिए, ये कैश ये पूरा कैपिटल में है और ये कैश स्मॉल में है ना, तो ये दोनों डिफरेंट वेरिएबल है, ये सेम वेरिएबल नहीं है, ये दोनों डिफरेंट है। यहाँ पे तो ये सेम ही थे, हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे ये लिटरल की वैल्यू चेंज किया ना, यहाँ पे लिटरल की वैल्यू सेम ही है, लेकिन ये दोनों के दोनों Identifiers डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पे केस सेंसिटिव है हमारे पास। Python जो है ना केस सेंसिटिव और Identifiers भी केस सेंसिटिव होते हैं। इसके बाद हमारे पास कुछ रिजर्व वर्ड्स आते हैं। ये क्या होता है, ये, ये Python में कुछ वर्ड्स हैं जो खुद रिजर्व करके रखा है, उसकी कुछ फंक्शनैलिटीज और कुछ मीनिंग है। Such type of words are nothing but a reserve words, ठीक है। तो हम देखते हैं कि कौन कौन से हमारे पास है रिजर्व वर्ड्स। और ये दूसरा है कि इसमें तीन रिजर्व वर्ड के अलावा बाकी के सभी के सभी स्मॉल वर्ड, स्मॉल लेटर में ही है, ठीक है, small lower case alphabet symbol है। मतलब ये ट्रू, फॉल्स और नन के अलावा बाकी के सभी के सभी जिसमें कि पहला वर्ड ना स्मॉल ही आएगा, ठीक है। तो ये तीन ही हमारे पास एक्सेप्शन है जिसमें कि पहला इसमें पहला वर्ड इसमें आपके पास कैपिटल में आ रहा है, ट्रू, फॉल्स और नन। बाकी के सभी में ये देखिए, यहीं पे मैंने क्या किया, यहाँ मैंने कीवर्ड सारे मैंने प्रिंट किया है, ये सारे कीवर्ड्स को मैं, मैंने प्रिंट किया है, यही रिजर्व वर्ड्स हैं, यही रिजर्व वर्ड्स हैं और इनको ही हम कीवर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने सारे के सारे यहाँ पे रिजर्व वर्ड्स मैंने यहाँ पे प्रिंट किए हैं, जो फॉल्स, नन और ये ट्रू, ये तीन ही है जिसमें कि हमारे को पहला वर्ड जो है ना वो कैपिटल में है, बाकी सभी के सभी में स्मॉल में है सारे के सारे रिजर्व वर्ड्स, ठीक है।
तो आप ये देख लीजिए हमारे पास कितने हैं ये टोटल कि कितने रिजर्व वर्ड्स हैं हमारे पास, थर्टी फाइव रिजर्व वर्ड है Python में, ठीक है। थर्टी फाइव रिजर्व वर्ड है हमारे पास Python में। और इसको आपने यूज़, अगर आपने प्रिंट करना है ना कि आप, आपने नेम देखना है इसका, तो आपने बेसिकली ये कीवर्ड मॉड्यूल को इंपोर्ट करना है आपने। उसके बाद के डब्ल्यू लिस्ट नाम से हमारे पास एक मेथड है, ठीक है। के डब्ल्यू लिस्ट नाम से एक मेथड है, जैसे ही आप इसको कॉल करोगे ये प्रिंट में रख के, तो ये आपके पास आउटपुट में आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैंने लेन, लेन बेसिकली ये क्या है, ये एक इनबिल्ट Python मॉड्यूल है जिसकी हेल्प से आप कितने मेंबर्स पर प्रेजेंट है आपके इस लिस्ट में, या कोई लेंथ पता कर पाओगे बेसिकली कितने एलिमेंट्स प्रेजेंट।